इस वीडियो में हम देखने वाले हैं लेयर्स के बारे में और मैच प्रॉपर्टीज़। यहाँ पे हम सीखेंगे लाइन, लाइन का कलर, लाइन के जितने प्रॉपर्टीज़ होते हैं उसको कैसे चेंज करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं। स्टार्ट करते हैं layer से। layer में एंटर होने से पहले मैं आपको कुछ सेटिंग्स जो हैं वो बता देना चाहता हूँ। पहला है यहाँ पे आप प्रॉपर्टीज़ में जाके देखेंगे तो बाय layer लिखा हुआ है। यहाँ से आप किसी भी लाइन है, जो भी ज्योमेट्रीज हैं आपके, उसके कलर्स को, विड्थ को, टाइप को सब चेंज कर सकते हो। वो कैसे, थोड़ा सा देखते हैं इसको, उसके बाद हम लेयर्स को पढ़ेंगे। तो यहाँ से जो बाय layer लिखा हुआ है, बाय layer पे रख देंगे तो फिर क्या होगा, जो लेयर्स में हम जो सेटिंग्स किए होंगे उसको जो कलर असाइन किए होंगे वो कलर पे ये रहेगा। अभी हम इसको ऑरेंज देना चाहते हैं, सपोज इसको मैं देना चाहता हूँ तो क्लिक कर सेलेक्ट कर लूँगा पहले, उसके बाद जो भी कलर उसको देना है मैं यहाँ से ऐसे दे सकता हूँ। येलो दे दिया, ठीक है। इसको डीसेलेक्ट कर देता हूँ मैं, या फिर इसको मुझे दूसरे कलर पे असाइन करना है तो फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ से रेड। ये तो हुआ कलर्स का डिफरेंट डिफरेंट। अभी ये बाय डिफ़ॉल्ट ये ले रहा है, इसको क्या रखना है यहाँ पे, बाय लेयर्स। लेयर्स पे जब काम कर रहे हैं तो फिर जो भी कलर्स से रिलेटेड जो सेटिंग्स है आप यहाँ से कर सकते हैं, पर्टिकुलर लाइन का, ग्रुप्स का, टेबल्स का। इसके बाद आता है लाइन का विड्थ, ठीक है। आप विड्थ यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। देखते हैं, जैसे कि अभी इस लाइन को मैं विड्थ देना चाहता हूँ ज़ीरो एम एम, सपोज़ अभी मैं देना चाहता हूँ पॉइंट फोर एम एम, ठीक है। बट लाइन तो सेम है, स्कैप करता हूँ, लाइन तो सेम दिख रहा है, विड्थ मैंने असाइन किया हुआ है पॉइंट फोर। इसके लिए क्या करना होगा, आपको एक कमांड है एल डब्ल्यू लाइन वेट, इसको एंटर करना होगा और इसको डिस्प्ले करना होगा, तब जाके आपको क्या होगा, इसको आप ज़ीरो ज़ीरो भी कर सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट को, ओके। अब जो आप असाइन किए रहेंगे वो शो होगा। अब यहाँ पे मैं असाइन करता हूँ, विड्थ डिफाइन करेंगे, सपोज point six, point seven, one point two zero two M M, जितना भी आप देना चाहें यहाँ से आप विड्थ को दे सकते हैं। उसके बाद आता है नेक्स्ट लाइन टाइप। लाइन के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। अभी यहाँ पे कंटिन्यूअस, अभी एक ही टाइप का लाइन है। अदर्स पे जाते हैं हम लोग, लाइन टाइप यहाँ से सेटिंग होगा, इस पर क्लिक करते हैं, अदर पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे भी लाइन का टाइप आपको नहीं दिख रहा है, क्या करेंगे, लोड पे जाएंगे।
यहाँ से नंबर ऑफ टाइप के लाइन है, जो भी लाइन आपको बनाने हैं, जिगजैग, डॉटेड, डैश, ठीक है, आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। सपोज़ यहाँ पे मैं डॉटेड लाइन, डैश्ड लाइन है ये वाला, को क्लिक कर रहा हूँ, ओके। यहाँ आने के बाद इसको क्या करना होगा, सेलेक्ट करके ओके, डैश को सेलेक्ट करना है। अब इसको असाइन करना है तो फिर इसमें क्लिक करके डैश, तो आप देख सकते हैं ये वाला लाइन जो है बन गया है, ठीक है। अब उनके बीच का जो डिस्टेंस है डैश लाइन का, स्केल वैल्यू जिसको हम बोलते हैं, उसको कैसे मेंटेन करेंगे आप, सेलेक्ट कीजिएगा, राइट क्लिक, प्रॉपर्टीज़ में आने के बाद स्केल वैल्यू कहीं पे होगा, थिकनेस है, लाइन टाइप स्केल वन है, इसको मैं बढ़ाता हूँ, टू करता हूँ, ठीक है, देख रहे हैं डिस्टेंस बढ़ रहा है। इसको मैं फाइव करता हूँ, देख लीजिए बड़ा हो गया। और तो यहाँ से आप उसको मैनेज कर सकते हैं। मैं इसको ज़ीरो ज़ीरो रख देता हूँ और क्लोज, डिसलेक्ट, ठीक है। तो ये ऐसा करके जो लाइन का टाइप है उसको आप ये कर सकते हैं। जैसे इसको अपन असाइन करते हैं लोड, मैं ये जो ट्रैक है उसको दे रहा हूँ, ओके। फिर से इसको सेलेक्ट किया, यहाँ पे गया लाइन टाइप ट्रैक। अभी ये ट्रैक हमें जूम करने पे दिख रहा है, स्कैप करता हूँ। फिर क्या करेंगे, सेम चीज़, पहले इसका तो थिकनेस को मैं ज़ीरो कर देता हूँ, हो सकता है उससे मुझे विजिबल हो, देख लीजिए। अब इसको सेलेक्ट करिए, प्रॉपर्टीज़, ट्रैक का स्केल है, इसको मैं थ्री करता हूँ, बढ़ा सकते हैं, और फाइव स्केप। तो ये जो भी सेटिंग्स हैं उसको आप ये ऐसा कर सकते हैं। सपोज़ आपने जो ये कलर, ये डिज़ाइंस, ये लाइन का टाइप, ठीक है, विड्थ को यहाँ पे असाइन किया हुआ है, आप चाहते हैं सेम चीज़ इस पे आ जाए, इस लाइन पे, या फिर मैं अभी बाई layer पे सभी चीज़ को रख रहा हूँ और एक और सर्कल यहाँ पे बना रहा हूँ, ठीक है, एक और सर्कल ऐसा। मैं चाहता हूँ ये जो प्रॉपर्टीज़ है यहाँ पे इस सर्कल का, वो इन दोनों पे आ जाए। तो फिर क्या करना पड़ेगा हमें, मैच प्रॉपर्टीज़, मैच प्रॉप, ठीक है, इसको क्लिक करेंगे। पहले सोर्स ऑब्जेक्ट जहाँ से आपको प्रॉपर्टीज़ को कॉपी करना है, इससे करना है, उसके बाद जहाँ पे करने हैं यहाँ पे करना है, यहाँ पे करना है, ठीक है, एंटर। तो ऐसा करके आप क्या कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज़ को कॉपीज़ भी कर सकते हैं। फिर से मैच प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करके पहला सोर्स ऑब्जेक्ट जहाँ से, यहाँ से अगर इससे सेम डिज़ाइन सेम कलर सब चीज़ चाहिए मुझे, इन सब में सेलेक्ट करूँगा।
स्टार्ट करते हैं लेयर्स। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, पूरा बाई layer कर दे रहा हूँ यहाँ पे, और मैं इसको कॉपी करके नंबर ऑफ़ कॉपीज़ भी इसका क्रिएट कर देता हूँ। अब जाते हैं अपन layer पे, तो ये layer का पूरा जो है विंडो है यहाँ पे। आप चाहें तो L A Y layer enter, यहाँ पे ये विंडो ओपन होता है, आप देख सकते हैं अभी ज़ीरो है, डेप्थ पॉइंट्स हैं। नए लेयर्स लाने हैं यहाँ से आप ला सकते हैं, डिलीट करना है किसी लेयर्स को और करंट में किसी layer को सेट करना है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, नए मैं दो तीन लेयर्स क्रिएट करता हूँ, layer वन एंड टू, ज़ीरो को रहने देता हूँ। layer वन में मैं क्या करता हूँ, कलर रेड देता हूँ, ठीक है। layer टू में क्या करता हूँ मैं, कलर को ग्रीन देता हूँ और ज़ीरो को वाइट रखता हूँ। एक और layer लेता हूँ जिसमें मैं क्या करता हूँ, येलो। थ्री लेयर्स हैं। लाइन टाइप और लाइन विड्थ को मैं सेम रख रहा हूँ अभी। उसके बाद यहाँ पे क्लोज करता हूँ। अभी अब आप देखेंगे यहाँ को क्लिक करेंगे तो जो हम क्रिएट किए थे वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ इतने को एक layer वन में रहे, टी सेलेक्ट करता हूँ, इतना जो चीज़ है layer टू में रहे। अब इतना जो चीज़ है वो layer थ्री में रहे। तो नंबर ऑफ़ लेयर्स यहाँ पे क्या कर दिया हमने, असाइन कर दिए। तो इससे पहले हम लोग जो ब्लॉक पढ़े थे उसमें क्या था, जो प्रॉपर्टीज़ थे ज्योमेट्रीज़ के, उसको क्या करते थे हम, चेंज कर सकते थे, तो वो सभी ऑब्जेक्ट में एक साथ अपडेट हो जाता था। सिमिलरली यहाँ पे लेयर्स क्या करेगा, जो उस पर्टिकुलर ज्योमेट्री के प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर सकते हैं हम एट ए टाइम। जैसे कि अभी इत-, इतने जो सर्कल्स हैं, ज्योमेट्रीज हैं, उसको हमने क्या किया है, एक layer में असाइन किया हुआ है। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे इसके लाइन टाइप, लाइन विड्थ और कलर को चेंज कर सकते हैं एंटायर ड्राइंग में विद इन अ सेकेंड्स, ठीक है। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी हमें देता है layer. क्लियर है? सपोज अभी मैं क्या कर रहा हूँ, कॉपी कर रहा हूँ इसको। अभी मैं आपको बोलूँ कि layer वन था, layer वन रेड कलर, उसका विड्थ आप बढ़ा दीजिए या लाइन टाइप को चेंज कर दीजिए या कलर को चेंज कर दीजिए, जितने भी दिख रहे हैं आपको उसमें से। तो हम क्या करेंगे, layers properties में जा कर के layer वन का जो कलर था मैं क्या कर दिया उसको, ये वाला।
ब्लू कर दिया। तो अभी जितने भी सर्कल्स है उस layer में वो पूरे कलर जो है चेंज हो गए। ठीक है, अगर ये हम ब्लॉक से किए हुए होते तो क्या होता, उसके ज्योमेट्रीज को हम चेंज कर सकते हैं अभी। ठीक, तो ये फ्लेक्सिबिलिटी देता है लेयर्स। दूसरा चीज़, आप क्या कर सकते हैं layer में, यहाँ से आप पर्टिकुलर layer को ऑफ कर सकते हैं। सपोज़ यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ, ये वाला जो layer है, इस कलर का जो layer है उसको मैं अभी ऑफ करना चाहता हूँ, हाइड करना चाहता हूँ। इसको भी मैं हाइड करना चाहता हूँ और फर्स्ट को भी मैं हाइड करना चाहता हूँ। तो आप देख लीजिए वो मुझे शो कर देगा जो सिर्फ ये वाला layer है उसको। तो मैं इसको पकड़ करके सेलेक्ट करके इसको मूव भी कर सकता हूँ। अब मैं बाकी लेयर्स को शो करता हूँ। ठीक है, तो ऐसा कर करके मैं क्या कर सकता हूँ, अलग-अलग लेयर्स को मैं अलग भी कर सकता हूँ, चेंज कर सकते हैं, उसको आप कॉपी कर सकते हैं। तो ये क्या होता है, यहाँ पे हम इजीली फ़िल्टर कर सकते हैं। अभी जब आप छोटे ड्राइंग्स को बनाएंगे, स्मॉल ड्राइंग्स को, तो आपको इन सब चीज़ों का जो वैल्यूज़ है वो समझ में नहीं आएगा, इसको क्या यूज़ करेंगे, कैसा है। जब आप बड़े ड्राइंग्स पे, प्रैक्टिकल ड्राइंग्स पे वर्क करेंगे तो फिर यहाँ पे layer का बहुत बड़ा रोल आता है। ठीक है, लॉक भी कर सकते हो आप, जिससे उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा, उसको डिलीट भी नहीं कर पाओगे लॉक करने के बाद। तो ये है, तो ये था layer. और कुछ अगर रहे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, अगर कुछ छूटा हो या जो भी चीज़ें हैं। Thank you for watching the video.